हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, welcome back once again on my channel. मैं हूँ किरण। दोस्तों, आज फिर से मैं आपके लिए बेहतरीन हेयर केयर डीआईवाई लेकर के आई हूँ, जिससे आप अपने बालों को बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत, लंबा, काला, घना बना सकते हैं। बालों से रिलेटेड जितनी भी समस्याएँ हैं दोस्तों, बहुत ही जल्दी दूर हो जाएगी। कुछ नहीं करना है, कुछ ही दिन ही ये वाला आपको डीआईवाई इस्तेमाल करना है। बेहद फ़र्क नज़र आएगा आपके बालों में, आपके बाल बेहद लंबे होने शुरू हो जाएंगे, बालों की ग्रोथ बहुत ही अच्छी होगी, टूटते झड़ते हुए बाल भी बिल्कुल से सही हो जाएंगे, बेजान बाल भी बिल्कुल सुंदर और खूबसूरत हो जाएगा, बिल्कुल काला घना मुलायम हो जाएगा। तो दोस्तों, आज का इस वाले डीआईवाई को बनाने के लिए सबसे पहली सामग्री जो लेनी है वो आपके किचन में ऑल टाइम रहता है, वह हमारा है चाय का पत्ती। चाय का पत्ती फ्रेंड्स अक्सर चाय बनाने में लोग इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उसके अलावा भी इसके इतने सारे फ़ायदे होते हैं कि लोगों को बिल्कुल भी इसका पता नहीं होता है। चाय का पत्ती गुणों का भंडार होता है, इसमें इतनी अच्छी अच्छी प्रॉपर्टीज़ होती है जो कि हमारे बालों को नेचुरली काला करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। ग्रे हो रहे बालों को बहुत ही जल्दी ब्लैक कर देता है दोस्तों, बिल्कुल वाइट होने नहीं देता है और आपके बाल की ग्रोथ भी बहुत ही अच्छी करता है। तो हमेशा आपको चाय का पत्ती का इस्तेमाल करना ही करना चाहिए अपने बालों के लिए, जैसा कि मैं हमेशा करती हूँ। अगली सामग्री आपको लेनी है, ये आपका है, आप इसको बोल सकते हैं आंवला और रीठा। पुराने ज़माने में फ्रेंड्स आंवला रीठा के बहुत सारे उपयोग किए जाते थे हमारे बालों की ग्रोथ में, हमारे बालों को काला करने में, लंबा करने में, घना करने में आंवला रीठा का बहुत बड़ा योगदान होता है दोस्तों। इसके अंदर भरपूर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है जो हमारे बालों को बहुत ही मजबूत करता है, बालों की ग्रोथ बहुत ही अच्छी करता है, उसके साथ साथ बालों की जड़ों को मजबूत करता है, जड़ों से इन्फेक्शंस वगैरह को दूर करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है हमारा आंवला और रीठा। यहाँ पे हमने आंवला रीठा जो है एज it is ही लिया है। आप चाहें तो यहाँ पे आंवला रीठा का पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उसके भी सेम टू सेम ही बेनिफिट्स होंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आपको दो ही सामग्री लेनी है, पहली लेनी है चाय का पत्ती और दूसरी लेनी है आंवला रीठा। तो चलिए अब इसको बनाना शुरू करते हैं। तो किसी भी बर्तन में जिसमें भी आप चाय बनाते हैं, गर्म पानी करते हैं, तो आपको एक पतीला लेना है, उसमें रखना है लगभग एक ग्लास के आसपास पानी। एक ग्लास से डेढ़ ग्लास भी रख सकते हैं, थोड़ा सा मेजरमेंट उन्नीस बीस का कोई दिक्कत नहीं है। और उसके बाद आपको एक चम्मच इसमें डाल देना है भर के चाय का पत्ती। चाय का पत्ती एक चम्मच डालें क्योंकि चाय का पत्ती जो है दोस्तों कलर छोड़ता है और इसी के कलर की वजह से हमारे बाल भी बहुत ही ज़्यादा अच्छे और खूबसूरत हो जाते हैं। बालों को नेचुरली काला करता है हमारा चाय का पत्ती। उसके बाद आपको लेना है एक चम्मच के आसपास आंवला और रीठा। आंवला रीठा दोस्तों आप बोलोगे कहाँ मिलता है? आंवला रीठा आपको ईज़िली से किसी भी ग्रोसरी स्टोर में मिल जाएगा और अगर आपको नहीं मिल पाता है तो आप इसको ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं प्रोवाइड करवा दूँगी, वहाँ से आप देख करके कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो इसको क्या करना है, सभी दोनों चीज़ों को पानी में डाल करके उबालना है। उबालने के लिए यहाँ पे आप टाइम सेट कर सकते हैं 10 से 12 मिनट तक, मैक्सिमम 10 से 12 मिनट तक काफ़ी अच्छे से मीडियम से लो फ्लेम पे ही इसको उबाले, ताकि जितने भी इसके फ़ायदे हैं आंवला के, रीठा के, चाय का पत्ती का, वो सभी के सभी इस पानी में आ जाए। और ये जो पानी फिर बनेगा ना एकदम मैजिकल, बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त पानी बनेगा दोस्तों। यकीन मानिए, ट्राई कीजिएगा नुस्खा बहुत ही इफ़ेक्टिव होगा। बालों का टूटना झड़ना बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। ग्रे हो रहे बालों को ये काला करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे 10 से 12 मिनट तक काफ़ी अच्छे से गर्म होने के बाद, पानी को खौलाने के बाद आपको क्या करना है, इसको छान लेना है। और अब ये जो पानी मिला है ना, एकदम बढ़िया वाला मैजिकल पानी है। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना मस्त और कितना कलरफुल और बढ़िया वाला पानी मिला है, एकदम ज़बरदस्त जादुई पानी है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आपके पसंद का कोई भी शैम्पू आप ऐड कर सकते हैं। मैं ले रही हूँ Nature sure का Jonk Shampoo, जो कि बहुत ही बढ़िया शैम्पू फ्रेंड्स, हमारे बालों को बहुत ही खूबसूरत करता है। हमारे बालों से जितनी भी प्रॉब्लम्स है, जैसे कि इन्फेक्शंस हो गए, जुएँ होंगे, डैंड्रफ वगैरह को दूर करके हमारे बालों को बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करता है, मजबूत करता है। एकदम से जो इसकी जो स्मेल होती है, इसी से पता चलता है कि इसकी ओरिजिनलिटी जो होती है ना, बिल्कुल ये ओरिजिनल शैम्पू, इसमें बहुत ही ज़्यादा केमिकल्स वगैरह का इस्तेमाल नहीं किया होता है, नेचुरल होता है। हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा शैम्पू होता है Jonk Shampoo. तो दोस्तों Jonk Shampoo के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देती हूँ, ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही बढ़िया शैम्पू है। मैं बहुत टाइम से इस्तेमाल कर रही हूँ, आप देखते होंगे बहुत सारी वीडियोज़ में भी मैं दिखाती हूँ आप लोगों के को, क्योंकि बहुत ही अच्छे शैम्पू है, मैं हमेशा यूज़ करती हूँ, इसलिए मैं आप लोगों के साथ भी इसको शेयर करती हूँ फ्रेंड्स। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छे से आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छे से इन सभी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। और उसके बाद क्या करना है आपको, इसी शैम्पू से आपको अपने बालों को वॉश करना है फ्रेंड्स। तो नॉर्मल शैम्पू की जगह आपको डीआईवाई वाला शैम्पू इस्तेमाल कीजिए, आपके बालों से जितनी प्रॉब्लम्स है दूर हो जाएगी। तो इस तरीके से बालों को काफ़ी अच्छे से गीला कर ले और फिर उसी से आपको अपने बालों को अच्छे से वॉश कर लेना है। इस तरीके से बालों को वॉश करने के लिए दोस्तों बहुत सारे लोग बहुत ही अलग-अलग तरीका अपनाते हैं, जिससे बालों का टूटना भी शुरू हो जाता है। तो बिल्कुल आराम से ही बालों को आपको जड़ों से मालिश करते हुए अच्छे से वॉश करना है और फिर नॉर्मल वाटर से इसको धो ले, रिंस कर ले अपने बाल को। दोस्तों आपको इतना खूबसूरत और बढ़िया वाला बाल मिलेगा ना पहले ही इस्तेमाल से। बहुत ही ज़्यादा बालों को इस तरह से रग बहुत ज़्यादा उलझाना नहीं है, आराम आराम से ही अपने बालों को वॉश करना है। और उसका अच्छे से बालों को पहले ड्राई कर ले, सुखा ले, उसके बाद ही आप इसको कॉम्ब करके सीधा करें, तभी आपके बाल की जो है टूटने झड़ने की जो समस्या है बिल्कुल कम हो जाएगी और आपके बाल इतने सुंदर, खूबसूरत, मुलायम मिलेंगे कि आपको यकीन ही नहीं होगा। दोस्तों कुछ दिन ट्राई कीजिए, बहुत ही इफ़ेक्टिव नुस्खा है। जो भी मैं नुस्खा बताती हूँ सभी के सभी बहुत ही इफ़ेक्टिव होते हैं दोस्तों। ट्राई कीजिए और वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल पे और भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।